कक्षा आठवीं के MCQ के प्रश्नों को देख लेते हैं। तो इसमें जो प्रश्न हमें देखना है उसमें देखो यहाँ पे निर्देश दिया हुआ है, तो इस निर्देश को हमें पूरा पढ़ना है, ठीक है। एक से लेके पाँच तक के निर्देश हैं, इन सभी के सभी निर्देशों को पढ़ना है और इन्हीं निर्देशों से हमें आंसर को ढूंढना है। तो चलो अब सीधा प्रश्नों पे चलते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है? तो पहला प्रश्न है, वजन के आधार पर तालिका में दिए गए प्राणियों का सही घटनाक्रम क्या है? तो हमें बताना है सही घटनाक्रम। तो वजन के हिसाब से तो सबसे अधिक वजन किसका हो सकता है? नीली व्हेल का। नीली व्हेल जो है एक सौ तिहत्तर मीट्रिक टन है, तो इसमें नीली व्हेल हो गया। तो पहला हिस्सा नीली व्हेल का है, इसका मतलब सी ऑप्शन इसका आंसर होगा। डायरेक्ट आप डायरेक्ट अगर चयनित करते हो तो सबसे अधिक वजन वाले को डायरेक्ट देख लो या सबसे कम को, तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो सबसे अधिक में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे नीली व्हेल है, इसके बाद डायनासोर है, उसके बाद तीसरा स्थान में हाथी, चौथा में मगरमच्छ और पांचवा में शुतुरमुर्ग है। तो इसका आंसर होगा सी होगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो दूसरा है, केवल शाकाहारी पर जीवित रहने वाली प्राणी कौन है? तो हाथी है, सिर्फ पत्तों को ही खाता है, इसीलिए क्या होगा? हाथी इसका आंसर होगा। इसके बाद देखो तीसरा प्रश्न क्या है, तालिका के अनुसार वजन की दृष्टि से सबसे अधिक और सबसे कम भारी प्राणी कौन है? तो सबसे अधिक जो है वो नीली व्हेल है और सबसे कम है शुतुरमुर्ग। तो इसका आंसर होगा सी होगा, ठीक है। इसके बाद चौथा देखो, तालिका में दिए गए प्राणियों में जल जलचर प्राणी कौन है? जो जल में अपना भोजन प्राप्त करने वाले प्राणी को जलचर कह सकते हैं। तो जल में प्राप्त, जल में रहने वाले जो प्राणी है, जो जीव है, वो है नीली व्हेल है और मगरमच्छ। तो कहाँ पे है नीली व्हेल और मगरमच्छ? डी में है, तो इसका आंसर होगा डी होगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द हिंदी भाषा का है? तो हिंदी भाषा, हाथी जो है वो हिंद, हाथी जो है वो भारत में पाया जाता था, भारत के बाद वो बाकी जगहों में भी पाया गया है, इसीलिए हाथी जो शब्द है वो हिंदी शब्द है। तो इसका आंसर होगा हाथी होगा। इसके बाद देखते हैं फिर से अगला निर्देश है, सूचना पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के सही उत्तर, ठीक है, हमें ओ एम आर सीट में देना है। तो ये पूरा टॉपिक पहले पढ़ना है, उसके बाद इसका आंसर हमें प्रश्नों में देना है। तो चलो अब डायरेक्ट प्रश्न में चलते हैं, क्योंकि मैंने इसे पहले से पूरा पढ़ लिया है, इसका आंसर क्या-क्या हो सकता है वो अब देख लेते हैं। तो छठवां प्रश्न है, सूचना में दिए गए शिविर के लिए कौन से व्यक्ति पंजीयन कराना चाहेगा? ठीक है, कौन से व्यक्ति पंजीयन कराना चाहेगा? तो आँख के लिए अगर शिविर लगा है तो आँख ही वाले व्यक्ति करेंगे, तो इसका आंसर होगा सी होगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं सातवां प्रश्न में, शिविर का आयोजन क्यों किया गया है? तो शिविर का आयोजन क्यों किया गया है? तो यहाँ पे देखो चार ऑप्शन दिया हुआ है।
पहला ऑप्शन है पैसे कमाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है गांधी जयंती मनाने के लिए, प्रचार प्रसार करने के लिए और लोगों की सेवा के लिए। यहाँ पे चार ऑप्शन बताया गया है। अब चारों ऑप्शन में जो सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है वो होगा बी होगा, लोगों की सेवा के लिए, ठीक है, क्योंकि पैसे का जिक्र नहीं किया है इसलिए पैसा आ नहीं सकता। गांधी जयंती के लिए दिन मनाया जा रहा है, गांधी जयंती के दिन अगर उसे शिविर को रखा गया है तो भाई वो तो दिन कहीं भी किसी भी दिन स्पेशल दिन रखा जा सकता है, तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता है, ठीक है। प्रचार प्रसार के लिए भी इसका आंसर नहीं हो सकता है, तो क्या बचा, सिर्फ लोगों की सेवा, तो इसका आंसर होगा लोगों की सेवा। नेत्र शिविर में आपकी भूमिका क्या हो सकती है? तो क्या हो सकता है आपकी भूमिका? एक तो यहाँ पे दिया जांचकर्ता दिया, तो ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर ग्राम पंचायत में लगा है तो जांचकर्ता की भूमिका नहीं है। क्या हो सकता है? ना तो आयोजनकर्ता का हो सकता है, पंजीयनकर्ता का, हाँ यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक तो पंजीयनकर्ता की भूमिका है और स्वयं सेवक की भूमिका है। तो यहाँ पे सी और डी दोनों में से कोई एक ऑप्शन आएगा, मैं यहाँ पे क्लियर नहीं हूँ कौन सा कौन सा आंसर आएगा। लेकिन अगर यहाँ पे ध्यान दिया जाए तो यहाँ पे स्वयं सेवक की आंसर में ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम जाएंगे पंजीयन कराएंगे, तो पंजीयन कराएंगे तभी तो हमें इलाज मिलेगा ना, तो स्वयं सेवक मतलब खुद जा रहे हैं, तो स्वयं सेवक की भूमिका हो सकता है यहाँ पे आंसर। नौवां देख लेते हैं, नेत्र शिविर के आयोजन के लिए उचित निर्देश क्या हो सकते हैं? तो उचित निर्देश हमें बताना है। तो यहाँ पे देखो, पंजीयन के लिए जल्दी ना करें। अब यहाँ पे क्या है, पंजीयन के लिए जल्दी ना करें, क्या ये सही है? बिल्कुल गलत है ये। क्यों गलत है? इसलिए क्योंकि यहाँ पे टाइम जो दिया हुआ है वो आठ से पाँच बजे तक दिया है, तो भाई जल्दी नहीं करोगे तो आपका टाइम समाप्त हो जाएगा, इसलिए ये गलत ऑप्शन है। दूसरा देखो, कृपया पंक्ति बनाएं, ठीक है, पंक्ति बनाएंगे तभी हमें ऑप्शन में मिल सकता है, ठीक है, लाइन बना के रखना है, ये सही है। इसके बाद देखो, अपना पहचान पत्र लेकर आए, ये भी सही है। पंजीयन कभी भी करा सकते हैं, ये गलत है, क्योंकि समय निर्धारित है तो आप पंजीयन समय के बाद नहीं करा सकते, इसीलिए यहाँ पे दूसरा और तीसरा आंसर आ रहा है। तो अब देखते हैं चारों में से दूसरा और तीसरा किस में है, तो बी में है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी होगा, दूसरा और तीसरा। इसके बाद दसवां प्रश्न है, शिविर का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो शिविर का जो आयोजन है वो जयप्रकाश अस्पताल द्वारा किया गया था, तो इसका आंसर होगा जयप्रकाश अस्पताल द्वारा होगा। चलो आगे देखते हैं, अगला है निर्देश यहाँ भी, भी दिया हुआ है, ठीक है, तो निर्देश है ये पहले ही मैंने इस, इस सभी निर्देशों को पढ़ लिया है। अब जो प्रश्न पूछेगा उसका मैं आंसर आपको बताता हूँ। तो पहला जो प्रश्न है, यहाँ पे जो ग्यारहवां प्रश्न है वो है गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है? तो हमें गद्यांश का उचित शीर्षक बताना है, ठीक है। तो ये पूरा जो है वायु प्रदूषण से, तो हम इसमें वायु प्रदूषण को लेंगे, तो यहाँ पे आ सकता है वायु प्रदूषण कारण और निवारण, क्योंकि दोनों चीज़ यहाँ पे बताया गया इस पूरे टॉपिक में। तो वायु प्रदूषण यहाँ पे आएगा और कारण निवारण, तो इसमें सी आंसर आएगा। इसके बाद बारहवां देखते हैं, बारहवां है पर्यावरण संरक्षण के लिए क्या आवश्यक है?
तो वाहनों का अधिक प्रयोग सही है क्या? नहीं। अगर ये नहीं हो सकता, मतलब यहाँ पे देखो हर एक में तीन तीन ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो मतलब पहला को, पहला जिसमें है वही बस को आप गलत करो, बाकी सभी को सही मान लो। तो पहला ए में है, बी में है और डी में है, तो तीनों गलत हो गया, तो बचा क्या? सिर्फ सी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक। इसके बाद देखो तेरहवां प्रश्न, औद्योगिकरण का सबसे अधिक दुष्प्रभाव कहाँ देखा जा सकता है? तो महानगरों में, क्योंकि महानगर में ही सबसे ज़्यादा प्रदूषण होते हैं और वहीं वहीं पेड़ पेड़ पौधों को काट कर घरों को बसाया जाता है, ठीक है। तो गांव से जो लोग पलायन करते हैं वो महानगरों में ही जाके बसते हैं। चलो आगे देखते हैं चौदहवां प्रश्न को, औद्योगिक शब्द बनाने के लिए उद्योग शब्द में किस शब्दांश का प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे एक शब्दांश का प्रयोग करेंगे, तो इसका आंसर होगा बी होगा। पंद्रहवां प्रश्न है, गांव से शहरों की ओर पलायन का दुष्प्रभाव किस रूप में देखा जा सकता है? तो किस रूप में देखा जा सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसमें आ जाएगा वनों का विनाश, क्योंकि अगर गांव से शहर की ओर पलायन करेगा तो पेड़ों की तो कटाई कर रहा है और अपने निवास के लिए पेड़ों की कटाई करके अपने लिए घर बनाएगा, इसीलिए यहाँ पे हो रहा है वनों का विनाश हो रहा है, तो यहाँ पे आएगा वनों का विनाश आएगा। सोलहवां प्रश्न है, पाँच सही दो बटे तीन मीटर लंबी रस्सी का मूल्य बारह सही तीन बटे चार रुपये है, तो रस्सी का प्रति मीटर मूल्य क्या है ये हमें बताना है। तो ये जो ये जो रस्सी का जो मूल्य है इसमें आपको मीटर लंबाई में दिया है, उसको आपको भाग देना है, भाग दोगे तो इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, क्या आएगा? तो इसका आंसर आएगा ए में जो दिया है वो होगा दो सही एक बटे चार, इसका आंसर आ रहा है। चलो आगे देखते हैं सत्रहवां प्रश्न को। सत्रहवां प्रश्न में यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया हुआ है और बारंबारता दिया हुआ है, ठीक है। अब इसी वर्ग अंतराल और बारंबारता से हमें यहाँ पे नीचे में जो प्रश्न है उनको हमें छांट के यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं, ऊपर दी गई तालिका में वर्ग अंतराल ढाई सौ से तीन सौ की बारंबारता है, तो ढाई सौ से तीन सौ लाइन में अगर हम देखते हैं तो एक सौ तिरालीस आ रहा है, तो यहाँ पे एक सौ तिरालीस इसका आंसर होगा, सी होगा। इसके बाद अट्ठारहवां देखते हैं, तो अट्ठारहवां में है दस का घात सौ का मान निम्न में से किसके समान है? तो किसके समान है? तो यहाँ पे देखो दस का घात यहाँ पे दस दस दिया हुआ है, ठीक है, दोनों में, तो दस का घात दस दस हुआ है तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि ये जो होगा ये जुड़ जाएगा, तो दस और दस कितना होगा बीस, और बीस और मतलब ये आंसर नहीं हो सकता, एक को आप हटा दो, जो गुणा में रहेगा वही इसका आंसर होगा। तो दो जगह गुणा में हो रहा है, तो यहाँ पे जो आ रहा है बी आएगा, दस का घात पचास गुणी दस का घात पचास, अगर दोनों जो गुणा में है तो दस का घात अगर गुणा में दो, दो मान गुणा में और सेम टू सेम राशि हो तो घात क्या होते हैं जुड़ जाते हैं, तो क्या होगा दस का घात पचास गुणी दस का घात पचास होगा इसका आंसर।
इसके बाद उन्नीसवां प्रश्न देखो, बीजी व्यंजक माइनस एक्स का चार घात माइ एक्स का चार घात वाई का छः घात में संख्यात्मक गुणक है। संख्यात्मक गुणक मतलब इसके साथ ऐसी कौन सी संख्या गुणा है ये हमें बताना है। तो यहाँ पे देखो कुछ नहीं है, इसके साथ गुणा दिखाई नहीं, मतलब एक का गुणा है और सामने में क्या लगा माइनस, तो माइनस एक इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा बी होगा। चलो आगे देखते हैं बीसवां प्रश्न को। तो बीसवां प्रश्न में दिया हुआ है दस लड़कियों की ऊंचाई सेंटीमीटर में मापी गई है और निम्नलिखित परिणाम प्राप्त हुए। तो यहाँ पे सभी क्या है, इसके मान दिए हुए हैं। इन सभी को क्या करना है हमें, इन सभी को जोड़ना है और यहाँ पे क्या निकालना है हमें, ज्ञात क्या करना है, माध्य ज्ञात करना है। माध्य का मतलब है आपको औसत निकालना है, सीधी सी बात है औसत। तो कितने संख्या है, दस संख्या है, तो दस से आपको भाग दे देना है। तो सभी को अगर आप जोड़ते हो तो जोड़ने पे आएगा इसका मान चौदह चौदह आएगा, मतलब एक हज़ार चार सौ चौदह आएगा। और दस से भाग देंगे तो इसका जो मान आएगा वो आ रहा है एक सौ इकचालीस दशमलव चार आया। तो यहाँ पे एक सौ इकचालीस दशमलव चार कहाँ पे, सी में है, तो इसका आंसर होगा सी होगा। ठीक है, बाकी प्रश्न को नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो।